Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एफिशिएंसी को। एग्जाम में पूछा गया एफिशिएंसी क्या है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एफिशिएंसी का मतलब क्या है कि वो पीक लेवल परफॉर्मेंस का जो यूज़ करता है least amount of inputs to achieve the highest amount of output. Come inputs का इस्तेमाल करके हाईएस्ट जो है आउटपुट प्रोड्यूस करना, अचीव करना, वो उसका मतलब क्या है, हम उसे क्या बोलते हैं, एफिशिएंसी बोलते हैं। Efficiency require reducing the number of unnecessary resources used to produce a given output including personal time and energy. तो एफिशिएंसी में क्या होता है कि जो हमारे अननेसेसरी रिसोर्सेज हैं उनको रिड्यूस किया जाता है, ठीक है, और किसके किसके लिए, जो भी हमें गिवन आउटपुट प्रोड्यूस करना है, इसके अंदर इनपुट के साथ साथ जो हमारा टाइम है और एनर्जी है वो भी इंक्लूड है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा टाइम ख़राब ना हो और एनर्जी ना लगे उसमें जो भी आउटपुट प्रोड्यूस हो रहा है। तो एफिशिएंसी एक मीजरेबल कंसेप्ट है जो डिटरमाइन होता है किसका रेशियो से, useful output to total input. Increase efficiency minimise the waste of resources. जितनी एफिशिएंसी इंक्रीज होगी उतना जो रिसोर्सेज का वेस्ट है वो क्या होगा, कम होगा। जैसे कि physical material, energy and time, ठीक है। एफिशिएंसी इंक्रीज होगी तो आपकी एनर्जी भी कम लगेगी, टाइम भी कम, कम कंज्यूम होगा किसी भी पर्टिकुलर आउटपुट को प्रोड्यूस करने में, और जो भी फिजिकल मटेरियल उसको बनाने में इस्तेमाल किए जा रहे हैं। अब कॉरपोरेशन जो मीज़र कर सकता है एफिशिएंसी अपने प्रोडक्शन प्रोसेस के लिए, वो किसके किसके थ्रू कर सकता है कि वो अपनी कॉस्ट को कट डाउन कर सकते हैं जब वो अपने आउटपुट को इंक्रीज़ कर रहे हैं, जिससे उनका क्या होगा, एक तो सेल्स बढ़ेगी और उनका जो रिवेन्यू है वो इंक्रीज़ होगा। जब लागत कम लग रही है, ठीक है, तो उनका रिवेन्यू जो है वो इंक्रीज़ होगा। Consumer can purchase energy efficient appliances to cut down their energy bill. तो जो कंज्यूमर है, ठीक है, वो एनर्जी एफिशिएंट अप्लाइंसेस जो हैं वो ख़रीद सकते हैं जिनसे उनका जो एनर्जी बिल्स है वो क्या हो, कम हो। Investor can determine the efficiency of their investment by using the return on investment. तो जो इन्वेस्टर इन्वेस्टर्स हैं वो कैसे डिटरमाइन कर सकते हैं एफिशिएंसी को, कि जो उनकी इन्वेस्टमेंट है उस पर जो उनका रेट ऑफ इन्वेस्टमेंट है, कि return sorry return on investment है, कितनी उनको रिटर्न मिल रही है, उससे uh, वो रिलेट कर सकते हैं कि भाई उनको कितनी एफिशिएंसी कितनी उनकी एफिशिएंसी वहाँ इंक्रीज़ हो रही है। तो ये था आपका एफिशिएंसी का टॉपिक। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share it and subscribe my channel. Thank you.